बुद्दवार को जिलास पताल सहित जनपद में 86 केंद्रों पर 19,174 लोगों को कोविट का वैक्सिनेशन किया गया जिसमें प्रत्रम डोज लेने वालों में 8,178 और दूसरी डोज लेने वालों में 11,098 लोग शामिल रहें जिसके संबंद में सियमो डोज सुधाकर पांडी ने बताया कि अभी भी प्रत्रम डोज लेने के बाद दूसरी डोज लेने वालों की संख्या कम है सियमो ने लोगों से कहा कि कोविट प्रोटोकॉल का पालन करें भीर भार वाली जगहों पर ना जाए तथा समय से अपना दूसरा डोज अवश्य लगवाले इस संबंध में गुरकपूर नियोज से बात करते हुए सियमो डोक्टर सुधाकर पांडी ने कहा मिराईस आज हमारे जन्पन्द में 86 जगों पर टिका करण हुआ था जिसमें की 18,800 से ज़्यादा आज का टिका करण हुआ है अभी तक हमने 30,60,000 से ज़्यादा डोज लगा चुके हैं अभी भी हमारे जन्पन्द में सेकेंड डोज लगाने वालों की संख्या ज़्यादा है दो लाग के करीब है हम जन्ता से अपील करते हैं कि जिनका भी ओवर्ड्यू हो रहा है 84 दिन को विशील्ड में और 28 दिन को वैक्शिन में से ज़्यादा हो रहा है वो तुरंथ हमारे CSC-PSC पर जाएं और अपना वैक्शिनेशन करार करकी फुली इमुनाईज हो जाएं जिससे कि करोना संक्रमा से हमको मुक्ती मिल सकें और जिनों लोग ने कोई भी डोज नहीं लगाया है पहला डोज तक नहीं लगाया हुआ है उसे हमारी अपील है कि वो हमारे सेंटर पर आएं और अपना पहला डोज लगाया है जिससे हम पूरे जिले में जो हमारा 36 लाग का टार्गेट है उसको हम भैचीब कर सकें और सब को हम प्रत्रक्षित कर सकें यही हम जाता से हमारी अपील है कि सब लोग भाई और वैक्सिनेशन करें